है आपका, जिसमें आपको एक स्टार गिवन है, जिसके डिफरेंट डिफरेंट पॉइंट पर अलग अलग नंबर लिखे हुए हैं और एक पॉइंट पर आपका नंबर मिसिंग है, ये आपको फाइंड आउट करना है। इसके लिए चार ऑप्शन है ए बी सी डी यहाँ पर गिवन है। तो इसे हम सोल्व करने की कोशिश करते हैं। तो सबसे पहले हम देखते हैं बारह बारह के सामने क्या लिखा हुआ है, एक सौ चौवालीस लिखा हुआ है, मतलब बारह का स्क्वायर लिखा हुआ है। इसी प्रकार से पंद्रह के सामने दो सौ पच्चीस लिखा हुआ है, मतलब यहाँ पर पंद्रह का स्क्वायर लिखा हुआ है। तो इस प्रकार से हमने देखा जो आमने वाली संख्या है वो आपके स्क्वायर फॉर्म में है। अब ऊपर और नीचे वाली संख्या को हमें कोरिलेट करना है कि ये संख्या हम कैसे फाइंड आउट करेंगे। तो अगर यहाँ पर दो सौ पच्चीस में से एक सौ चौवालीस को हम घटा दें तो दो सौ पच्चीस माइनस एक सौ चौवालीस, तो पाँच में से चार जाएगा, एक बचेगा। इसके आगे यहाँ पर दो बचा है, आगे एक उधार लेंगे तो आपका बारह बचेगा, बारह में से चार घटाएंगे तो आपका इक्यासी बचेगा। तो इस प्रकार से अगर दो सौ पच्चीस में से अगर आपने एक सौ चौवालीस को घटाया है तो आपको कितना प्राप्त हो गया, इक्यासी प्राप्त हो गया। अब दोनों को जोड़ के हम देखते हैं क्या ऑप्शन में ऐसी संख्या है जिसका योग कितना आता है, दो सौ पच्चीस प्लस एक सौ चौवालीस आता है। तो पाँच और चार कितना हो जाएगा, नौ हो जाएगा, दो और चार आपका छः हो जाएगा और दो और एक आपका तीन हो जाएगा। तो आपकी संख्या कितनी आ गई, तीन सौ उनहत्तर आपकी संख्या आ गई, जो कि आपको किस में गिवन है, यहाँ पर आपको ये संख्या यहाँ पर गिवन नहीं है। तो यहाँ पर हमें दूसरा लॉजिक यहाँ पर हम लगाएंगे। हम यहाँ पर क्या करेंगे, जो संख्या दो सौ पच्चीस है और ये जो संख्या पंद्रह है इसे आपस में जोड़कर चेक करते हैं। तो इन्हें आपस में अगर आप जोड़ोगे तो दो सौ पच्चीस प्लस पंद्रह कितना हो जाएगा, आपका दो सौ चालीस हो जाएगा, जो कि आपको ऑप्शन नंबर बी में गिवन है। तो क्वेश्चन चिन्ह का मान क्या आ जाएगा, आपका दो सौ चालीस मान आ जाएगा।
क्वेश्चन है आपका जिसमें आपको बेमेल विकल्प का चयन करना है। इसके लिए आपको चार ऑप्शन है ए बी सी डी यहाँ पर गिवन है, जिनमें प्रत्येक में छह अंकों की संख्या आपको दे रखी है। तो कभी भी आपको पाँच अंक या छह अंक की संख्या मिले तो उसमें सबसे पहले जो कंडीशन लगाओगे तो वो सभी को जोड़ने की कंडीशन लगाओगे। मतलब ये प्रत्येक डिजिट को आपस में जोड़कर चेक करोगे कि कौन सी डिजिट आपकी डिफरेंट आ रही है। तो सबसे पहले ये कंडीशन हम लगाते हैं। तो जोड़ने की कंडीशन सबसे पहले ऑप्शन ए में लगाते हैं। तो तीन प्लस सात प्लस दो प्लस एक प्लस छः प्लस चार, तो इन्हें जोड़ोगे तो संख्या कितनी आ जाएगी? तीन और सात कितना होगा? दस होगा। दस और दो बारह हो जाएगा, बारह और एक तेरह हो जाएगा, तेरह और छः आपका कितना हो जाएगा? उन्नीस हो जाएगा, उन्नीस और चार आपका कितना हो जाएगा? तेईस आपका हो जाएगा। इसी प्रकार से ऑप्शन नंबर बी को चेक करते हैं तो यहाँ पर तीन प्लस सात प्लस छः प्लस आठ प्लस दो प्लस एक आपको करना पड़ेगा। तो तीन और सात कितना हो जाएगा? दस हो जाएगा। दस और छः सोलह हो जाएगा, सोलह और आठ कितना हो जाएगा? आपका चौबीस हो जाएगा, चौबीस और दो छब्बीस हो जाएगा, छब्बीस और एक आपका सत्ताईस हो जाएगा। मतलब ऑप्शन नंबर बी में योग कितना आ रहा है? सत्ताईस आ रहा है। इसी प्रकार से सी ऑप्शन को चेक करते हैं तो आपको यहाँ पर जोड़ना पड़ेगा तीन प्लस एक प्लस आठ प्लस नौ प्लस पाँच प्लस एक आपको जोड़ना पड़ेगा। तो इन सभी को अगर आप जोड़ोगे तो तीन और एक चार, चार और आठ बारह, बारह और नौ इक्कीस, इक्कीस और पाँच छब्बीस, छब्बीस और एक सत्ताईस आपका हो जाएगा। इसी प्रकार से ऑप्शन नंबर डी को हम जोड़ते हैं तो आपका तीन प्लस एक प्लस नौ प्लस चार प्लस चार प्लस छः आपको करना पड़ेगा। तो कितना योग हो जाएगा हमारा? तीन और एक चार हो जाएगा, चार और नौ आपका तेरह हो जाएगा, तेरह और चार सत्रह हो जाएगा, सत्रह और चार इक्कीस हो जाएगा, इक्कीस और छः कितना हो जाएगा? सत्ताईस हो जाएगा। मतलब ये ऑप्शन नंबर बी का योग आपका सत्ताईस आ रहा है, सी का योग भी सत्ताईस आ रहा है और डी का योग भी आपका सत्ताईस आ रहा है। जबकि ऑप्शन नंबर ए का जो योग है वो आपका तेईस आ रहा है। तो ए हमारा यहाँ पर बेमेल विकल्प हो जाएगा दिए गए क्वेश्चन में।
यहाँ पर आपको एक नंबर सीरीज का क्वेश्चन गिवन है, ग्यारह बारह सत्रह अठारह तेईस चौबीस और उसके बाद में क्वेश्चन मार्क है, इसका मान आपको फाइंड आउट करना है A B C D option में से। तो इसे कैसे सॉल्व करेंगे? तो सबसे पहले हम देखते हैं, तो हमें यहाँ पर दो सीरीज दिखाई दे रही है। एक सीरीज ग्यारह से स्टार्ट हो रही है और दूसरी सीरीज बारह से स्टार्ट हो रही है। तो ग्यारह से हमें सत्रह पर जाएंगे तो ग्यारह में हमें कितना जोड़ना पड़ेगा, यहाँ पर छः जोड़ना पड़ेगा। इसी प्रकार से सत्रह से अगर आपको तेईस पर जाना है तो यहाँ पर भी आपको छः जोड़ना पड़ेगा। सिमिलर आपको तेईस से क्वेश्चन मार्क पर जाना है तो यहाँ पर भी आपको कितना जोड़ना पड़ेगा, छः जोड़ना पड़ेगा। तो आपका तेईस और छः कितना हो जाएगा, ये आपका उनतीस हो जाएगा। नीचे वाली जो सीरीज है बारह से हमें अठारह पर जाना है तो यहाँ पर छः जोड़ना पड़ेगा। अठारह से हमें चौबीस पर जाना है तो यहाँ पर भी हमें छः जोड़ना पड़ेगा। तो क्वेश्चन मार्क की जगह कितना आंसर आ जाएगा, ऑप्शन नंबर बी हमारा करेक्ट हो जाएगा।
क्वेश्चन है, यदि 27 मार्च उन्नीस सौ पचानवे को सोमवार था तो 1 नवंबर उन्नीस सौ चौरानवे को कौन सा दिन था, ये आपको बताना है। चार ऑप्शन यहाँ पर गिवन है, तो इसे हम सोल्व करने की कोशिश करते हैं। तो सबसे पहले आपने देखा 27 मार्च उन्नीस सौ पचानवे को कौन सा वार गिवन है, आपको सोमवार गिवन है। यहाँ पर हमने सोमवार लिख दिया है। तो सबसे पहले हम बात करें तो आपको जाना कहाँ पर है, चौरानवे में जाना है, मतलब पचानवे से उल्टा चलते हुए आपको चौरानवे पर तक जाना पड़ेगा। तो यहाँ पर मार्च में कितने दिन हैं आपके, यहाँ पर सत्ताईस दिन हैं। उसके बाद में उल्टा चलेंगे तो फरवरी उन्नीस सौ पचानवे में कितने दिन की आएगी आपकी, अट्ठाईस दिन की आएगी। इसी प्रकार से जनवरी इकतीस दिन की आएगी। इसी प्रकार से दिसंबर भी इकतीस दिन का आएगा। और नवंबर की बात करें तो आपको एक नवंबर की बात करनी पड़ेगी। तो यहाँ पर कितने जोड़ेंगे, तो यहाँ पर आप पुनः तीस जोड़ेंगे। तो सबको आप अगर जोड़ कर सात का अगर भाग देते हो तो उससे जो रिमेनिंग प्राप्त होगा उससे आपका आंसर निकल जाएगा। तो यहाँ पर हम देख सकते हैं सात का भाग अट्ठाईस में पूरा पूरा जाता है। इसी प्रकार से सात का भाग सत्ताईस में देंगे तो सात तीन इक्कीस कितनी बार जाएगा आपका, तीन बार जाएगा, छः रिमेनिंग रहेगा। इसी प्रकार से सात चौके अट्ठाईस
तीन रिमेनिंग रहेगा। इसी प्रकार से सात चौके अट्ठाईस, तीन रिमेनिंग रहेगा। इसी प्रकार से सात चौके अट्ठाईस, दो रिमेनिंग रहेगा। इन सबको अब आपस में जोड़ लेते हैं तो छः और तीन नौ, नौ और तीन कितना हो जाएगा? दस और दो बारह, बारह और दो कितना हो जाएगा? आपका चौदह हो जाएगा। तो चौदह में अगर आप सात का भाग दोगे तो रिमेनिंग आपका जीरो बचेगा। तो यहाँ पर आपका क्या है? सोमवार है। सत्ताईस मार्च को क्या है? आपका सोमवार है। तो आपको एक नवंबर का यहाँ पर बताना है। तो एक दिन हमें आगे बढ़ना पड़ेगा। तो आपका आंसर क्या हो जाएगा? मंगलवार यहाँ पर आपका आंसर हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर हमने सत्ताईस मार्च में पूरी सत्ताईस मार्च को काउंट किया है, जबकि हमें यहाँ पर छब्बीस मार्च काउंट करना चाहिए था। इस कारण से एक दिन हम आगे बढ़ेंगे तो सोमवार के अगला दिन कौन सा हो जाएगा? मंगलवार हो जाएगा। कहने का मतलब है एक नवंबर उन्नीस सौ चौरानवे को आपका मंगलवार होगा। युग्म जो ट्रेन पटरी से संबंधित है वैसा ही आपको युग्म बताना है दिए गए चार ऑप्शन में से, जो कि ट्रेन और पटरी जैसा संबंध रखता हो। तो सबसे पहले हम बात करते हैं विचार और दिमाग। तो विचार किस में आते हैं? दिमाग में आते हैं। ऑप्शन नंबर फर्स्ट हमारा सही है। इसी प्रकार से हम बात करें पानी नाव, तो पानी में के ऊपर क्या चलती है? नाव चलती है। तो ये आपका गलत हो जाएगा। इसी प्रकार से गोली बंदूक की नाली से चलती है, ये भी आपका गलत हो जाएगा। प्रसिद्धि टेलीविज़न पर मिलती है, ये ऑप्शन भी आपका गलत हो जाएगा। तो यहाँ पर जो ट्रेन है, जो ट्रेन है वो चलने का काम करती है। किस पर चलती है? पटरी के ऊपर ही चलती है। तो विचारों की हम बात करें तो विचार कहाँ आते हैं? विचार आपके दिमाग में आते हैं। तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट हमारा यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा।